हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे Future Consumer की, जिसके ऊपर पहले भी काफ़ी वीडियोज हमने बनाए हैं और बताया था कि इसको आपको बेचने में ही फ़ायदा है, कुछ भी इसके अंदर रखा नहीं है। बट अभी जो न्यूज़ इसके ऊपर आ रही है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी हमें देखनी चाहिए कि किस टाइप की न्यूज़ है। आप देखेंगे न्यूज़ जो है हमने यहाँ पर लगा रखी है, यहाँ पर देखिए जो आप देख सकते हैं यहाँ पे Ashwini Biyani resigns as MD of Future Consumer for personal reasons. तो यहाँ पर जो एमडी हैं उनका रिजाइन हुआ है, न्यूज़ आप देख सकते हैं। ये 12 मई की है, पाँच बज के तेईस मिनट। अश्विनी बियानी जो कि किशोर बियानी जी की डॉटर हैं, जो एमडी थी Future Consumer की, पर्सनल रीजन से उन्होंने यहाँ से रिजाइन कर दिया है। जब कंपनी की मैनेजमेंट रिजाइन करना स्टार्ट कर दे तो इसका मतलब कहीं ना कहीं स्टॉक और भी ज़्यादा डाउन जा सकता है। ट्रस्ट लेवल या फिर दूसरे रीजन्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो स्टॉक यहाँ पर जो है और भी ज़्यादा नीचे गिरता हुआ नजर आएगा। आप देख सकते हैं जो जो लेवल था, इस लेवल के अंदर स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा जो है लेवल दिखाए थे, एक अच्छा बेस बनाया था। जब इस बेस को इसने ब्रेक किया तो हमने क्लियर बताया था कि अब स्टॉक जो है काफ़ी नीचे जा सकता है, इसके अंदर से निकलने में ही भलाई है। पहले भी न्यूज़ बेस ही ये चल रहा था, ऑपरेटर बेस था, कोई भी न्यूज़ इसके अंदर आती थी, रूमर आता था और स्टॉक ऊपर जाता था। बट ओवरऑल हमने बताया था चार्ट का स्ट्रक्चर जो है वो देखना काफ़ी ज़रूरी होता है कि चार्ट का स्ट्रक्चर किस टाइप का है। तो चार्ट का स्ट्रक्चर देखिए, टोटली ही डाउन ट्रेंड के अंदर चार्ट का स्ट्रक्चर था और यहाँ पर एक डिसेंडिंग ट्रायंगल की शेप बनती हुई नज़र आ रही थी वीकली चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए हाई जो बन रहे थे वो नीचे के बनते हुए नज़र आ रहे थे और जब इसने इस हाई को ब्रेक किया, इस लेवल को ब्रेक किया तो स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा नीचे जाता हुआ नजर आया। ये लेवल जो थे लगभग छः रुपये के थे और अभी देखिए स्टॉक जो है दो रुपये के आसपास काम करता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर अगर इसने दो रुपये के लेवल को दो रुपये पच्चीस पैसे देखिए पहला लो था, उसके बाद दो रुपये पाँच पैसे का है और आज का लो देखेंगे तो यहाँ पर भी दो रुपये दस पैसे के आसपास का लो यहाँ बनता हुआ नज़र आया है। तो यहाँ पर देखिए स्टॉक ने थोड़ा सा बाउंस बैक दिखाया तो काफ़ी लोगों को लगा कि स्टॉक अब यहाँ से हाथ से निकल जाएगा। लो बनाने के बाद डबल ट्रिपल पाँच गुना दस गुना के आसपास होगा, क्योंकि स्टॉक लगभग ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। अगर इसके लाइफ टाइम हाई को देखें तो यहाँ पर देखिए लगभग आपको काफ़ी ज़्यादा इसका प्राइस दिखाई देगा। तो यहाँ पर जो है स्टॉक ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। अब लोगों को लग रहा है कि ये स्टॉक जो है अगेन पाँच सात दस गुना तो हो ही सकता है यहाँ से। बट यहाँ पर जो है सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर दो रुपये पाँच पैसे के लेवल को इसने ब्रेक किया और इसके नीचे क्लोजिंग दी तो ये स्टॉक जो है एक रुपये चालीस पैसे तक जाता हुआ नजर आएगा। तो इसके अंदर किसी भी टाइप की कोई भी ट्रेडिंग बिना स्टॉप लॉस लगाए मत कीजिए। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट का नज़रिया तो क्योंकि डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक स्टार्टिंग से रहा है तो कोई भी नहीं बनता है। यहाँ पर देखिए स्टॉक ऊपर से नीचे आता है, थोड़ा सा ऑपरेटर गेम होती है, ऊपर को ले जाया जाता है अगेन सबको लगता है कि निकल गया है तो सब फोमो के डर से फिर से इसके अंदर बाइंग स्टार्ट करते हैं, स्टॉक को ऊपर से फिर नीचे लाया जाता है। और अब देखिए जो एमडी का रिजाइन हुआ है वहाँ से स्टॉक के अंदर और भी प्रेशर बनता हुआ नजर आएगा। और दो रुपये पाँच पैसे को अगर इसने ब्रेक किया, अभी दो रुपये पंद्रह पैसे चल रहा है, तो स्टॉक जो है एक रुपये चालीस पैसे को भी टच करता हुआ नजर आ सकता है। तो इन लेवल्स के ऊपर ध्यान दीजिए। कोई भी पहले भी मैंने बताया था बाउंस बैक इसके अंदर किसी भी टाइप का आता है। देखिए दो रुपये पाँच पैसे से स्टॉक जो है दो रुपये पचासी पैसे तक गया था, तो बिल्कुल इसके अंदर से निकलना ही बेहतर है क्योंकि इसके अंदर रजिस्टेंस बिल्कुल आसपास ही है और स्टॉक जो है ज़्यादा ऊपर जाता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। दो रुपये पाँच पैसे पर नज़र रखिए, अगर इसे ब्रेक करता है स्टॉक एक रुपये चालीस पैसे, पैसे तक ईजिली जाता हुआ नजर आएगा। पहले भी हमने बताया था इसका जो ट्रेंड है टोटली डाउन ट्रेंड है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं टोटली डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक चला है। तो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट का नज़रिया पहले भी नहीं था और अब भी कोई भी इन्वेस्टमेंट का नज़रिया इसके अंदर नहीं बनता है। तो यहाँ पर स्टॉक जो है दो रुपये पाँच पैसे को ब्रेक करने के बाद और भी ज़्यादा नीचे जाएगा, तो आपके निकलने में भलाई है। कोई भी बाउंस बैक मिलता है तो बा-, बाहर निकलिए और इवन इन लेवल्स के ऊपर भी बाहर निकलिए। अच्छे स्टॉक्स हैं उनके पैसा लगाइए, जो लॉस हो रहा है उसको रिकवर।